कीमा आलू नमक內 1 कट में रुट हैसं और आलू के आलू ठालो प्याग प्याज जब अच्छी्क फ्राई हुँ जाए तो इसमें डालेंगे एक टेग्ली फोन अधर्यकु लसन . अधर्यकु लसन जब थो आ सबन जाए तो इसमें डालेंगे कीमा धर्यक्रट्ट को थोधी खुल पर रहें और पीमे को अच्छी तरह भूल देते ह唉 दो से तीरमट कीमे को भूनने के बाद में इसमें डालेंगे हम पाउडर मसाले तो यह सारे पाउडर मसाले हम डाल देंगे और इन्हें हम थोई देर भून देते हैं चार शे पाच से पाच से मसालों को भुणने के बाद में इसमें डालेंगे हम ट्रमाटा अज़ अच्छे से बुं जाए तो इसमें डालेंगे पानी, पानी हम यहाँ आदा कप के करीब डाल रहे हैं, अगर आपको लगे कीमा आदा कप पानी लेगा नहीं तो आप त्वरसा तो अच्छे से करेंगे पहले मिक्स गेस को रखेंगे मीडियम टुई पर और इसका लगा दें रखकर बीडियम टुई हाई फिल्म पर उसे तीन सीटी लगा लेते हैं क्योंकि कीमा है तो जल्दी गल जाएगा अपने हिसाब से देख लें अगर कीमा जल्दी निकलता है तो आप एक दो सुटी और लगालें कीमा को देख लेते हैं आप देख सकते हैं कीमा अच्छी तरह दल गया है और इसमें थोड़ा सा पानी बाक ताब इसमें डालेगे हम आलू जो हमने अलू को फ्राइग किया था ये डाल देंगे और इन्हें थोड़ी देर भूण लेते हैं हम थोड़ा ठाक कर पका लेंगे ताकि आलू अच्छे से गल जाए पैसे आलू फ्राइए तो ये जल्दी से गल जाएंगे इसे ठाक देते हैं और थोड़ी थोड़ी देर में हम इसे देखते रहेंगे ताकि ये नीचे ना चिपके. कैस को आपने बिलकुल मता रखा और मत तो आप याँ देख सकते हैं कि यह आलू भी अच्छी तरह गलगा है यह देखिए तो अब इसमें डालेंगे आप बारी कटा हुआ हरा धनिया तो लीजी आलू और कीमा बन कर तयार है आप इसे पराठे पूरी के साथ खाए तो रेसेपी बसंद आए यह तो लाइक और शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें तो अगली एक नही रेसेपी के साथ फिर आजर होते हैं तो तक आप अपना ख्याल रखें अल्ला हाफिज